Welcome back to Jaago Lahore. Break के बाद हाजिर हो चुके हैं जनाब। आज का हमारा जो टॉपिक है वो इस तरह से इंपॉर्टेंट है कि हमने पिछले दिनों एक टॉपिक डिस्कस किया था, वो था कि कॉन्फ्लिक्ट, किस तरह से पेरेंट्स को आपस के कॉन्फ्लिक्ट जो बच्चों पर असरअंदाज नहीं होने चाहिए। आज हमारा टॉपिक ये है कि हमारे यहाँ नॉर्मली अब हम इंडिपेंडेंट हो गए हैं, बहुत सारी ऐसी बातें हैं, लेकिन स्टिल हमें कहीं ना कहीं बड़ों की गाइडेंस की हमेशा ज़रूरत रहती है। वो गाइडेंस किसी भी शक्ल में हो सकती है, चाहे वो पेरेंट्स हैं, बुज़ुर्ग हैं, नाना है, दादी है, मतलब ये तमाम रिलेशन जो हैं आपको किसी न किसी तौर पर गाइड कर रहे होते हैं। लेकिन उनकी गाइडेंस में, और चूंकि हम अब टाइम की बात करते हैं, चेंजेस आ रही हैं, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, उनको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट और जो इश्यूज़ या जो केसेस ऑब्जर्व किए जाते हैं उन पर बात करेंगे। डॉक्टर मुजीबा होंगी हमारे पास, साइकोलॉजिस्ट हैं, उनको हम welcome करेंगे। उसके साथ साथ डॉक्टर जवेरिया सोहरवर्दी होंगी जो कि सोशल वर्कर भी हैं और इस तरह के इश्यूज़ को डिस्कस करती रहती हैं। Welcome करते हैं, thank you so much for coming. कैसे हैं आप दोनों, खैरियत से? डॉक्टर मुजीबा, सबसे पहले तो आपकी जानिब आएंगे। हम ज़रा बात करने वाले हैं कि आज रिलेशन एल्डर्स और बच्चों का, और सेकेंडली हमें गाइडेंस की ज़रूरत होती है। बच्चा हो, बड़ा हो, जिस मर्जी एज का हो, हमेशा किसी ना किसी गाइडेंस की ज़रूरत होती है।
Exactly, that's true. Guidance basically अगर आप उसे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो तो वो ये चीज़ है कि लाइफ में जब भी आपको कोई प्रॉब्लम आता है, ठीक है, जब हम रह रहे होते हैं एक सोसाइटी के अंदर तो we are encountering with the people.
Exactly.
तो जब हम इनकाउंटर करते हैं डिफरेंट लोगों के साथ तो डेफिनेटली हमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आते हैं। और जो बच्चे, अगर तो आप एडल्ट्स की बात करें, जैसे 18 ईयर्स से अबव के जो बच्चे होते हैं, और वो उनको हमारे यहाँ बच्चा इसलिए कहा जाता है, दो they are एडल्ट, लेकिन क्योंकि ये हमारी लेमैन टर्म है तो हम उनको बच्चा ही कहते हैं।
हाँ,
तो ये बच्चे से मुराद हमारी 10-11 साल का नहीं बल्कि एडल्ट्स हैं, 18-19 साल के।
18-19 साल का आप कह लें। हाँ।
तो उनकी एज ऐसी होती है when they are entering in a new life, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो उनका करियर हो, चाहे वो उनकी प्रोफेशनल लाइफ हो, तो वो एक बिल्कुल नई दुनिया के अंदर एंटर हो रहे होते हैं। और वहाँ पर जो है उनको स्टेप बाय स्टेप जो है कि उन्होंने एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे किस तरह जाना है और थर्ड स्टेप पे किस तरह जाना है, उसके लिए पेरेंट्स की गाइडेंस की या बड़ों की गाइडेंस की, चाहे वो जैसा आपने भी मेंशन किया कि नाना है, दादी है या पेरेंट्स हैं, उनकी ज़रूरत पड़ती है। तो I think so कि गाइडेंस इसलिए हमारे यहाँ, और दूसरा हमारे जो ख़ानदानी निज़ाम है वो कंबाइंड फैमिली सिस्टम है। तो कंबाइंड फैमिली सिस्टम में जब आप रहते हो तो एवरी वन कंसिडर देमसेल्फ कि वो उनको गाइड करें, ठीक है, या हम अपने एक्सपीरियंसेस से उनको हेल्प करें।
सही।
तो I think that's why हमारे यहाँ गाइडेंस को बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है। But this is another thing कि how we should guide our child, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
exactly.
मतलब हमारे यहाँ मैंने जो चीज़ देखी है, जो हमारे पास लोग आते हैं उनको अक्सर ये कंप्लेन होता है कि अम्मी बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करती हैं, ठीक है, या दादा बहुत ज़्यादा सख्ती करते हैं। अब इसमें एक चीज़ हमारे माशरे में ये नहीं समझी जाती कि हर बंदे की एक अपनी स्पेस है, एक अपनी प्राइवेट लाइफ है, आपको उस प्राइवेसी को रिस्पेक्ट करनी है और आपको वेट करना है उस वक्त।
और इसको आपने बदतमीजी या वो डिसरिस्पेक्टफुल एटीट्यूड नहीं समझना।
रिस्पेक्ट नहीं, बिल्कुल exactly, that's exactly the point. हमारे यहाँ ये समझा था जी मैंने इसकी भलाई की बात की और ये जो है वो ऑफेंड हो रहा है या बच्चा आगे से बोल रहा है, तो वो इसलिए नहीं बोल रहा होता कि उसको आपकी बात बुरी लग रही होती है, वो इसलिए बोल रहा होता है कि उस वक्त रेडी नहीं होता आपकी एडवाइस लेने के लिए। तो मेरा ये ख्याल है कि बीइंग एन एडल्ट आपको हमेशा इस चीज़ का वेट करना चाहिए कि कब वो बच्चा अपनी जो प्रॉब्लम है वो आपके साथ शेयर करे and then you can advise that person.
exactly. और वो Phase जब वो डिस्टर्ब है या जब वो किसी के साथ डिस्कस करने के मोड में नहीं है, तब उसको नसीहत करना उसको मज़ीद ऑफेंसिव बनाने वाली बात है सिचुएशन को।
बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही है। मैं आपको अब बताती हूँ, चलो देखें हमारे माशरे का ये अलमिया भी है कि बच्चे जो ग्रोइंग एज में जा रहे हैं और आज तक जिस तरह वालिदैन बहुत मसरूफ़ हो गए हैं, अब उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि बच्चों को क्वालिटी टाइम दे सकें। अब छोटा बच्चा तो बहुत सारी चीज़ों में रहता है, लेकिन जैसे बच्चे बलूग़त में या थोड़े से नौजवानी की तरफ कदम रखते हैं तो उनके मसाइल मुख्तलिफ होना शुरू हो जाते हैं। बेटियां हैं तो वो और तरह का माहौल, बेटे हैं तो वो और तरह का, कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटीज़ में तो उस वक्त उनको ज़्यादा कम्युनिकेशन की ज़रूरत होती है और माँ बाप की गाइडेंस की ज़रूरत होती है। माँ बाप को चाहिए कि हम बच्चों को क्वालिटी टाइम दें, बेटियों को भी बेटों को साथ लेकर बैठें। पहले तो ये था कि पहले एक यूनिट सिस्टम होता था, कंबाइंड फैमिली सिस्टम होती थी, अब वैसा नहीं है। अब वालिदा अलहदा बिज़ी है, वालिद अलहदा हैं, उनको चाहिए टाइम दें, सोशल इश्यूज़ पे बात करें, उनकी पूछें हॉबीज़ क्या हैं, उनको क्या पसंद है क्या नापसंद है, किस चीज़ को वो साथ लेके चलना चाहते हैं, उनके फ्रेंड्स का क्या नाम है, उनके वालिदैन क्या करते हैं, ताकि बच्चों को एक एहसास हो कि हमारे वालिदैन हमारे साथ राब्ते में हैं और ये कि उनके क्या मसाइल है या वो क्या चीज़ आगे ज़िंदगी में क्या बनना चाहते हैं या जिस लाइन को उन्होंने चूज़ कर लिया या वो उसको पसंद नहीं है उसको तब्दील करना चाह रहे हैं और अभी वक्त भी है। इस तरह छोटी छोटी चीज़ों को बच्चों के सारों को समझ कर साथ लेकर चलें तो बच्चे समझते हैं कि माँ बाप हमारे समझ रहे हैं। अदरवाइज़ बच्चों को ये एहसास पैदा होता है कि ये इनकी अपनी ज़िंदगी है, एहसास महरूमी पैदा हो जाता है, वो अपनी जो अंदर महरूमियाँ या कमी रह जाती है उनका वालिदैन को ज़िम्मेदार समझते हैं।
बिल्कुल।
वो ये समझते हैं कि इन्होंने हमें स्पेस नहीं दी और जिसकी वजह से हम पीछे रह गए हैं, या फ़लाँ का जो वालिदैन है वो उनको ज़्यादा टाइम दे रहे हैं, शॉपिंग में साथ लेके जा रहे हैं, सोशल इश्यूज़ डिस्कस कर रहे हैं, टेलीविजन इकट्ठे बैठ के टीवी देख रहे हैं, फिल्म देखने जा रहे हैं और हमारे वालिदैन ऐसा नहीं कर रहे हैं। इसलिए मेरा ख्याल है कि सारे इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए वालिदैन को बच्चों को प्रॉपर वक्त पे गाइड करना इसलिए ज़्यादा, एक तो आप उनको गाइडेंस दे रहे होते हैं लेकिन उनको एहसास ना हो कि उनको आप बिल्कुल पुल कर रहे हैं, गाइड नहीं करें आप उनके, आप उनके दोस्त हैं और उनको आप साथ साथ लेके चल रहे हैं ताकि जो ज़िंदगी में आपने सीखा है वो उसमें पीछे ना रह जाएं या उनको एक दोबारा तजर्बे से ना गुजरना पड़े। इसलिए गाइडेंस बर वक्त पे बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है। अच्छा, हम बड़ों की बात भी करें, इवन बच्चों को भी, अब उन्हें भी हमें समझाने की ज़रूरत है कि जो गाइडेंस है वो हमारी भलाई के लिए है। समटाइम्स नो डाउट कुछ ऐसे फेजेस होते हैं, इवन हम खुद ऑफेंड हो जाते हैं इस एज पर आके कि अच्छा अभी हम नसीहत सुनने के मूड में नहीं है, अभी हमें एक थोड़ा कंसोलिंग सा एक एटीट्यूड होना चाहिए। लेकिन at the end of the day कोई ना कोई ऐसी फ्लॉज बच्चों में भी होते हैं जो वो नसीहत नहीं सुनना चाहते या वो गाइडेंस नहीं लेते या उस पर प्रेफर नहीं करते।
बिल्कुल बिल्कुल, एग्जैक्टली that's true. अक्सर ऐसा होता है कि जब एडल्ट एज के अंदर कोई भी किसी कॉन्फ्लिक्ट में जाता है तो वो उसे रिवील इसलिए भी नहीं करना चाहता कि वो समझता है कि ये मेरी वीकनेस है, या वो अपने आप को जिसके कहते हैं ना, आप कहें कि वो लो सेल्फ एस्टीम की तरफ जाना शुरू हो जाता है कि उसे लगता है कि मैं I am not capable to resolve this problem. तो वो चीज़ उसको डैमेज करी होती है, जिसकी वजह से वो अपने आप को कन्फाइंड कर रहा होता है, वो पीछे होना शुरू हो जाता है। आपने देखा होगा कि ऐसे बच्चे जो ख़ास तौर पर इस वक्त के, जैसा मैंने आपको बताया कि इशूज़ क्या होते हैं, कोई लव रिलेशनशिप शुरू हो जाता है, आपका कोई करियर का मसला आ जाता है, आप किसी सब्जेक्ट में फ़ेल हो जाते हो, या जिस करियर में आपके पेरेंट्स आपको लेकर जाना चाहते हैं उसमें आप नहीं जा पा रहे होते, तो आप उधर भी अपने आप को समझते हो कि I am a failure, ठीक है, वो एक कंप्लीट फेलियर का एक फिनोमेना उनके अंदर बनना शुरू हो जाता है। अब अगर आपको एक चीज़ नज़र आ रही है अपने बच्चे के अंदर और वो आपसे शेयर भी नहीं कर रहा, तो डेफिनेटली बीइंग अ एडल्ट आप ऐसे नहीं बैठे रहोगे कि मैं पेरेंट हूँ लेकिन ठीक है मेरा बच्चा शेयर नहीं कर रहा तो I should wait. तो उसके लिए हम हमेशा कहते हैं कि always try to do an indirect approach, यानी आप उनके साथ वो एक्सपीरियंसेस शेयर करें जो आपने अपनी लाइफ के अंदर किए या आपने दूसरों के सुने। तो इनडायरेक्ट वे में जब आप उनकी काउंसलिंग करते हैं तो बच्चा अपना जवाब उसको मिल जाता है और आप उसे ऑफेंड भी नहीं करते। यानी अगर आपको ये लग रहा है कि वो कहीं स्ट्रगल कर रहा है अपने किसी लव रिलेशनशिप में, तो आपको उसकी तरफ ऑफेंड होने का या बहुत ज़्यादा गुस्सा करने की ज़रूरत नहीं है। रादर आप उसे वो स्टोरी सुनाएं जो कि आपने ऑब्ज़र्व की हैं और आपने अपनी लाइफ में देखी, क्योंकि डेफिनेटली पेरेंट्स बच्चों से 20-22 साल बड़े ही होते हैं, तो आपका वो जो 20-22 साल का तजर्बा है वो सारे स्टोरी के फॉर्म में रिवील होना शुरू हो जाता है और it always help, ख़ासतौर पे वो बच्चे जो रेजिस्टेंट होते हैं और जो ये चाहते हैं कि हमें हमारे बारे में ना पता चले। एक चीज़ आप ये यूज़ कर सकते हैं। दूसरा, जिस तरह अभी इन्होंने डॉक्टर जवेरिया ने बड़ी अच्छी बात की कि क्वालिटी टाइम जो पेरेंट्स को है वो स्पेंड करना चाहिए। अब क्वालिटी टाइम को स्पेंड करने का तरीका क्या है? वो ये तरीका है कि जो आपकी म्यूचुअली इंटरेस्ट की चीज़ें हैं, just try to do them again. यानी अगर आपको ये लग रहा है कि आपके बच्चा किसी जो करियर आपने उसके लिए चूज़ किया है वो उसमें नहीं चल रहा, तो आप उसको किसी साइकोलॉजिकल हेल्प के लिए लेके जा सकते हैं, आप उसका एप्टीट्यूड टेस्ट करवा सकते हैं, या आप उसको कोई ऐसी मूवी दिखा सकते हैं जिसके अंदर आपको पता हो कि इसी इश्यू को एड्रेस किया गया, तो that helps that person. तो गाइडेंस का तरीका सिर्फ यही नहीं है कि आप बच्चे को बिठा के या बहुत ज़्यादा डांटें या उसको बहुत ज़्यादा एक तरतीब में एक एडवाइस करें, बल्कि उसके डिफरेंट इनडायरेक्ट वेज भी हैं।
इनडायरेक्ट वेज भी हैं, ठीक हो गया। डॉक्टर जुवेरिया, जैसे अभी डॉक्टर मुजीबा भी कह रही थी कि इनडायरेक्ट वेज, लेकिन नॉर्मली हमारे यहाँ थोड़ा सा जो हम टाइम की बात करते हैं, तेज़ी की बात करते हैं, इश्यूज थोड़े डिफरेंट है बच्चों के आजकल के, इवन हमारे पेरेंट्स के थोड़े और तरह के इश्यूज होते थे क्योंकि उन पे वो इस तरह का प्रेशर नहीं होता था, या साइकोलॉजिकल एक कह लें कि अब चीज़ें एडवांस टेक्नोलॉजी है, सोशल मीडिया, वो सारी चीज़ उसकी भी डिप्रेशन सारे इंडक्ट हो गए हमारी जनरेशन में।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन at the end of the day वही बात कि कुछ कन्वे करने का अंदाज़ थोड़ा डिफरेंट होता है, कुछ हमारा उसको एक्सेप्ट करने का अंदाज़ बड़ा डिफरेंट होता है।
करने का भी डिफरेंट होता है, बिल्कुल ऐसे ही।
तो इन दोनों सिनेरियोज को बैलेंस रखना ये कितना एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है।
देखिए, एक बिल्कुल आप ठीक कह रही हो कि ऐसे होता है कि वालदा काम कर रही हैं, बिजी हैं, बेटी ने आकर कोई बात कर दी, माँ ने तवज्जो से नहीं सुनी, या वालिद साहब कहीं निकलने काम से जा रहे हैं, बेटा कुछ कहना चाह रहा है, नहीं कह पाया।
हम्म हम्म
तो ये बात यह है कि इन चीज़ों को वालिदैन को भी बहुत ज़्यादा समझना होगा।
हम्म
हम उस ज़माने में गुजर रहे हैं, उस ज़माने में से जब हमारे बच्चे शायद मीडिया के, सोशल मीडिया और दूसरी चीज़ों की वजह से सोच में हमसे बहुत ज़्यादा आगे हैं।
बिल्कुल।
उनका जो वसी है बहुत, वो पूरी दुनिया को जिस तरह देख रहे हैं हम शायद उस तरह नहीं देख पाए, ना हमने पहले देखा ना हम आज देख पा रहे हैं।
नहीं देख पा रहे।
तो इसमें उनको डांटने की, ऑफेंड होने की जनरेशन गैप है।
डेफिनेटली एक जनरेशन गैप तो है ना।
और फिर देखें एक जनरेशन गैप और भी तरह से चल रहा है। वालिदा थी वो बुर्का लेती थी, बेटी दुपट्टा लेती है, माँ दुपट्टा लेती थी तो बेटी जीन पहनती है। अब वो चीज़ें भी लेकर चलना कि बच्ची को एक दरमियाने रास्ते में लेके चलें, मुआशरे में भी एक्सेप्टेबल हो, यूनिवर्सिटी में भी हो, कॉलेज में भी हो, तो ये सब चीज़ें भी होती हैं। इस तरह एक बेटा है वो एक ऐसे ग्रुप में मूव कर रहा है जिसमें सबसे बड़े चांसेस होते हैं कि ड्रग्स। आपने बच्चों का ये ध्यान रखना है कि वो किन लोगों में उठते बैठते हैं।
एग्जैक्टली, चेक एंड बैलेंस तो डेफिनेटली हर है
अगर आपको लग रहा है कि आप, हाँ वो है ना, और उसको गैप बच्चे ने नहीं करना, वो पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि उन्होंने उस गैप को फिल करके अपने आप को उस लेवल पे लाना है कि अपने अपने बच्चों को समझाना है।
फिल करना।
इसलिए जो बेटे, और दूसरी बात एक और चीज़ है, जब बच्चा इस लेवल पे जाता है कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, पहले तो स्कूल में एक ही ड्रेनेज एरिया होता है, एक ही तरह के बच्चे आ रहे होते हैं, लेकिन जब यूनिवर्सिटी स्कूल आता है, एक बच्ची गांव से आ रही है, एक
तो फिर वो
हम्म
छोटे शहर से आ रही है, एक बड़े शहर से आ रही है, एक pakistan से बाहर से आ रही है। इसी तरह लड़के, अब वो एक दूसरे से बुरा भला भी कहेंगे, एक दूसरे का मजाक भी उड़ाएंगे। लड़कियां बहुत ज़्यादा फील करती हैं, लड़के ज़रा खामोश हो जाते हैं।
अच्छा, मुझे लगता है हम लोगों की जनरेशन बहुत सेंसिटिव भी है।
हम्म। बिल्कुल
हम डिप्रेशन भी बहुत जल्दी पिक कर लेते हैं और कोई खुशी है वो उस पर एक्साइटेड भी, ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं, गम है उस पर भी हम, तो सेंसिटिविटी भी एक
बिल्कुल। रहते हैं, बिल्कुल, बहुत
क्योंकि
एलिमेंट है।
ज़्यादा है।
हमारे ज़माने में अम्मी अब्बू होते थे, दादा दादी नाना नानी होते थे।
हाँ,
हम्म
आप लोगों के इर्द गिर्द माशाल्लाह बहुत कल्चर है, आप लोगों के फ्रेंड्स हैं
फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा है।
हम्म
बहुत ज़्यादा हैं, मीडिया है, टीवी है,
अच्छा, अगर मुझे अम्मी अब्बू भी कुछ कहते हैं ना, मैं इतनी सेंसिटिव, मतलब हालांकि उन्हें नहीं समझ आती कि क्यों ये इस तरह से रिएक्ट करते हैं, लेकिन नॉर्मली कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत सेंसिटिव होते हैं,
हम्म। ये दिन करती है। सेंसिटिव होते हैं,
सेंसिटिव भी होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही।
हर एक की नेचर डिफरेंट होती है।
बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा है, ऐसे ही।
बिल्कुल,
बिल्कुल ऐसा ही है। पहले मैं थोड़ा diet की तरफ जाती हूँ, फिर मैं सेंसिटिविटी की तरफ जाती हूँ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
इन्होंने बहुत अच्छी बात की कि जो diet का एक एलिमेंट है और जो मीडिया आपको एक बॉडी इमेज का कॉन्सेप्ट बच्चों बच्चियों में ख़ास तौर पे पैदा शुरू कर रहा है, हाँ ज़ीरो साइज़ का, और हमने मॉडल्स की तरह लगना है।
जीरो साइज का।
इसमें मैं हमेशा पेरेंट्स को एक चीज़ एडवाइस करती हूँ कि आप इस तरह करने से हो क्या रहा है, बच्चे की सेल्फ एस्टीम डाउन हो रही है। आपने क्या करना है, आपने उसको ये कहना है कि उसका जो भी बॉडी इमेज है, you should be comfortable with that, you should accept yourself.
exactly, आप उसमें भी इतने graceful लग सकते हैं
तो आपको सिर्फ ड्रेसिंग अपने जसामत के हिसाब से करनी है तो you will be okay. अब वो होता ये है कि वो फैशन वो करना चाहती हैं जो ज़ीरो साइज़ के होते हैं, मगर फिज़ीक थोड़ी डिफरेंट होती है, तो वहाँ पे आके फिर उनको स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी और उनकी वो जो सारी सेंसिटिविटी है वो डेवलप होना शुरू हो जाती है।
और फिजिक थोड़ी डिफरेंट होती है। ये डेवलप होती, ठीक हो गया।
तो उसकी वजह से जो है वो फिर एक प्रॉब्लम बन जाता है, वो फिर एनोरेक्सिया का बहुत प्रॉब्लम आ जाता है कि बच्चियाँ खाना ही छोड़ देती हैं, तो वो एक बहुत बड़ा हमारे लिए फिर
ये इंसोम्निया, फिर
मेजर इशू।
मसला इशू बढ़ता है, इंसोम्निया नहीं आती।
नींद नहीं आती है, हाँ, डिप्रेशन हो,
दूसरा, हम लोग एक रिसर्च कर रहे थे अपने हॉस्टल की, जो हमारी बच्चियाँ होती हैं मोस्टली वो सुबह आती हैं तो अक्सर केसेस ऐसे होते हैं कि वो फेंट हो जाती हैं, और रीज़न क्या है जी कि हमने ब्रेकफास्ट
खाना नहीं हुआ,
नाश्ता नहीं किया, लो बीपी, बिल्कुल
नहीं किया। हाँ, लो बीपी हमेशा उसकी वजह से होता है। तो हम हमेशा ये पेरेंट्स को भी एडवाइस करते हैं कि अपने बच्चों को ये चीज़ ज़रूर इसके ऊपर करें कि सुबह का ब्रेकफास्ट उन्होंने नहीं छोड़ना, क्योंकि सुबह का ब्रेकफास्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वो ज़रूर वो करें <laughs> वो
मैं तो उस पर कुछ नहीं बोलती।
नजर आ रहा है।
ज़रूर करें। और उसके बाद जो है दोपहर में चलें आप लेट भी खा लें तो that's fine, लेकिन मॉर्निंग, क्योंकि आपने देखा ना जाके पढ़ना है, आपने एक्टिविटी करनी है, अब आपने जॉब करनी है, <laughs> you should have something in your stomach.
जॉब करने में तो एक चाय का मग दे दो, मेरा नाश्ता हो जाता। ठीक हो गया।
हाँ, वो dependency हो जाती है caffeine.
Lovely lovely, thank you so much ladies, बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि आप दोनों इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई।
बहुत शुक्रिया, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा।
जनाब हमने इतनी अच्छी डिस्कशन की और इसका हल यही निकला कि दोनों साइड से एक पॉजिटिव एटीट्यूड हो, ऑफेंसिव ना हो, तो बच्चे भी शेयर करेंगे अपने पेरेंट्स बड़ों के साथ, चाहे वो नाना है, दादा है, दादी। इवन बच्चों की नाना नानी से बहुत दोस्ती होती है, दादा दादी से बहुत दोस्ती होती है, जो इवन पेरेंट्स को नहीं कह सकते वो उनको कह देते हैं। तो पेरेंट्स या उन बड़ों को भी चाहिए कि वो कुछ एटीट्यूड ऐसा फ्रेंडली रखें कि बच्चा ऑटोमेटिकली आपसे शेयर करे, ना कि आपको उस पर चेक एंड बैलेंस रखना पड़े, उसको सख्ती करनी पड़े, उसको डांटना पड़े। तो वो एक फ्रेंडली एटीट्यूड से घर का माहौल भी अच्छा रहेगा और आपका बच्चा भी है वो सीधे रास्ते पर लगा रहेगा। तो अभी ये मैसेज हमने दिए, अभी हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। हमारे पास और भी टॉपिक है जिस पर हमने डिस्कशन करनी है, आप देखते रहिए Jaago Lahore.